नमस्कारम, अगर हम बात करें, पिछले कुछ सालों में जो बहुत अच्छे गेम्स हुए थे, तो मैंने सुचा कि एक टॉप 10 एक लिस्ट बना दे हैं, और अटलीस्ट 10 गेम्स सेलेक करते हैं, नमबर और नमबर टू के हिसाब से नहीं, पर हाँ 10 गेम्स जो बेस्ट हुए अच्छली, जो वर्ल्ड के जो टॉप मोस्ट इंजने जैसे की स्टॉक फिश या फिर अलफा जीरो की अगर हम बात करें, और एक स्ट्रॉंग इन दी चल रहा है अच्कल, लीला चैस जीरो, तो यह जो गेम है पर्टिक्लरली यह अलफा जीरो और स्टॉक फिश के भी जो सब्सक्राइब की तरफ जाते हैं और फिर उसको डिटेल में देखेंगे, गेम जो स्टार्ट हुआ वो नाइट F3, नाइट 2, F6 और इस इस पोजिशन में आप देख सकते हैं कि उनका जो ओपनिंग चोईस है, आफटर C4, B6, B6 नॉर्मली तोड़ा रहर है, रेगुलरली वो नहीं खेलते हैं जादा तर, D4 और E6, अब अगर आप देखें कि मोडर जो है वो थोड़ा सा डिफरेंट था, लेकिन अभी अगर हम बात करें तो G3 के बाद यह बहुत पॉपुलर वरियेशन है, जिसको हम Queen's Indian के नाम से जानते हैं, और इस वरियेशन में अगर देखा इनके साथ इसी लाइन पर गेम हो था, मैं Blackthouse में कुछ साल पहले, और अगर हम बात करें दूसरे वरियेशन की, तो B7 भी एक बहुत पॉपुलर चोईस है, जिसमें कि मुझे आदे कि Alpha 0 का ही एक और गेम हो था, BG2, B2E7, Castle, Castle, और यहाँ पर आक एक बहुती साक्रिफाइस दिया था, जो कि D5 वाता है, जिसमें, एक्चुली मेरे खुद दो गेम हो चुके हैं इस पर, तो मैंने हाली में लास्ट यर भी एक गेम खेला था इस पर, तो D5 जो है, अगर आप E2D मारते हो, तो Knight H4, और after C6, D5, Knight D5, and then Knight F5 आ सकते हैं, और simply जो आईडिय है, वो E4, Knight C3, यह सब आप खेल सकते हैं, इसमें, वाइट एक बांड़न है, बर definite compensation है, लेकिन इस चीज को समझने के लिए ही, मैं जो आज का गेम दिखा रहा हूं, कि क्यों यह पोजिशन चलनी चाहिए, यहां क्या इसका बेस था, ओपनिंग का, वो हम देखेंगे कि कैस सब्सक्राइब करने के साथ, यहां से कुइंस इंडियन में यह पोजिशन अच्यू कर सकता है, आफ्टर G3, बिशप A6 के बाद, यहां पे कुइंसी टू केला, C5, D5, और फाइनली इस पोजिशन में आप देख सकते हो कि यह जो पांड सैक्रिपाइस लाई वाली लाई है कुइंस इंडियन में, यह बीच में बहुत पॉपुलर भी हो था, इसी सिमिलर कंसेप्ट पे मेरा बीच में अनासिक में एक गेम हो था बक्ती कुल करने के साथ, जो भी एक अच्छा गेम हो था उस टाइम पे, लेकिन आफ्टर E कर D5, C कर D5 और बिशप B7 के लाई हाँ प लेकिन जादा पॉपुलर जो हो Nd5 है, बीची टू के लाई है यहाँ पर Nd5, वैसे यह सब इनको जादा बहुत एक्स्टेन नहीं करूगा, और कैसलिंग के बाद यहाँ पर Nd6 खेला, अभी आप देख सकते हो कि रूख D1 खेला है यहाँ पर अप बिशप B7 होना है यहा इधर कुछ कंडिशन में आप नाइट जो है वो C7 जाके E6 भी आ सकते हो, यहाँ पर C7 जाके E6 आ सकते हो, ताकि बाद में यह नाइट E6 का जो है, वो G7 को प्रोटेक कर रहा है, D4 को प्रोटेक कर रहा है, तो यह भी एक चॉइस हो सकते हैं, बर नाइट F6 के लिए यहाँ E4, और आफ्टर E4, वैसे कुई F5 आइट F6 भी major variation actually, आफ्टर E4, G6 के लिए हाँ पर, ब्लाट ने, कुई F4, कुई F4 के बाद यहाँ पर, यहाँ पर, कैसल कर दिया है, ब्लाट ने, कैसलिं को अभी, अगर हम थोड़ा रुख के इस पोजिशन को समझने की कोशिश करें, तो आप देख सकते हैं कि वाइट एक पॉण डाउन है, लेकिन अगर हम पोजिशनल चेस की बात करें, तो D6 बहुत अच्छा स्कुएर है, एक वाइट के लिए, जिसमें आप नाइट मैनिवरिंग करके कभी D6 पर बिटा सकते हो, यहाँ अगर कभी बिशप एक्स्चेंज क्योंकि इसके कारण जो D6 स्कुएर बना हुआ है, यहाँ फ्यूचर में कभी आप देखें कि D6 और F6 दोनों ही स्कुएर पर बहुत अच्छा कंट्रोल कर सकता है, तो यह जो अंडास्टेडिंग था मुझे लगता है, जिसमें से अलफा जीरो ने यह गेम खेला था, यह क्योंकि न्यू टाइप का चेस्ट था, क्योंकि अगर हम बात करें, यूमन वर्सेस कंपेटर की तो एक अलग वे होता है, दोनों के खेलने का, कोई एक एक एक्सपरियेंस चेस्ट प्लेयर आपको मुझ देखके समझा सकता है, कि यह जो मुझ आ रही है, वो किसी कंपेटर अगर विंडो में लोगों में बता है भी है, कि लेफ्ट में बुक का आप देख रहे हैं इमेज है, तो उसमें उन्होंने यही मोस्ली जो मैंने प्रिविश देखे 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 उसमें यही बता है तक इस गेम को, अलफा जीरो ने कैसे गेम को नया एक शेप दे है, तो डेफिनेटली इस पोजीशन में आप देख सकते हैं कि अगर हम बात करें आगे इस पोजीशन के को एवल्याट करने की, तो इसमें प्रॉब्लम्स हैं अभी ब्लैक को और इतना इजी नहीं होता है कि बले ही आप पॉन अप हो, लेकिन अगर एक्टिविटी की बात क करें, मैं हमेशा बोलता हूँ कि इसको हम लोग एक सेक्शन में रख सकते हैं, एक्टिविटी वर्सेस माटेरियल, तो माटेरियल होने के बावजूद भी ऐसे हो सकता है बहुत बार, कि आपके प्रॉब्लम्स रहें हमेशा आपे, तो गेम देखते हैं कि आगे क्या हुआ में, तो e5 खिला है यहां पर, और नाइट h5 को आप देख सकते हैं कि यह भी कुईन पर अटैक है, कुईन जी फोर खिला, रूख 8, यह उस तेम पर एक नॉवल्टी था, रूख 8, और आफ्टर रूख 8 यहां पर नाइट c3 खिला, डेफिनेटली जो जो रिमेनिंग पीसे हैं, उनको गेम में लाना बहुत ज़रूई था, तो कुईन साइड में जो भी पीसे है, नाइट c3 में भी बिशफ 8, 6 और बिशफ 2, f4 और फिर रूख c1 भी आ सकता है, यहां फिर आप रूख डबल कर सकते हैं यहां फिर आप रूख डबल कर सकते हैं, तो एक नाचरल रि अब रूख के थोड़ा चेक भी कर सकते हो, इसमें सिंप्ली नाइट इंटू इफाइओ आ रहा है, क्योंकि अगर आप कुईन इंटू इफाइओ तो नाइट e7 आके, कुईन इंटू e5, नाइट e7 आके, और डेफिनेटली यहां पे अब देख सकते हो कि बिशब जो है व यह कंप्रेटली विनिंग होना चाहिए, इसलिए नाइट d5 को आप जो टाक्टिक्स अविलेवले हैं उसमें आप मार नहीं सकते हो, पॉन को, इंडेरिकली वाइट जो है वो इफाइओ को कंट्रोल कर रहा है, बिशब एफट खेला है यहां पे, क्योंकि अभी नाइट इ जी फोर को प्रोटेक्शन है फिलार यहां पे, तो नाइट e7 के लार यहां पे ब्लैक ने, और नाइट e7 के बाद, क्योंकि ब्लैक के पोजीशन में ज्यादा स्पेस नहीं है, तो एक रूल हमेशा धाना चाहिए, अगर आपके अपोनेंट के पास स्पेस नहीं है और आप बिशप c6 queen b से बनाके इस diagonal पे pressure create कर सकते हो, और finally आप देख सकते हो, भले ही bishop effect पे है, लेकिन उसके बावजूद यहां पे white ने rook d6 के ला, अब यह जो maneuvering है, इसमें आप देख सकते हो कि rook double करने का simply एक तरीका है, लेकिन क्योंकि bishop का spar tag है, तो और भी कुछ chances create कर सकता है whiteist म और हमेशा careful रहना पड़ेगा कि कोई असा discovered threat नहीं है, जिसमें d6 को problems आ सके, लेकिन उसके बावजूद white ने rook d6 खेला, knight g7 है, black यहां पे, knight g7 को rook h6 खेला, और finally यहां पे आके rook h6 पा देख सकते हो कि rook बाट डिंजरस positions create कर सकते है, भी, so queen b7 खेला है यही idea था जब bishop c6 खे यगर एक बार bishop into bishop exchange हो जाता है वो, तो light color, dark colors को control करने के लिए black के पास कोई piece नहीं रहेंगा, और उस condition में problems हो सकते हैं, especially in those quests पे, तो यहां पे knight d5 के ला, black ने knight का d5, bishop का d5, rook d1, finally जो last piece बचा था गेम में, वो white ने improve कर लिया, और knight e6 के बाद bishop into f8 भी मार दिया, जिसको आ मैं पहले बात करा था, यह दोनों squares बहुत ही important हो सकते हैं, white के लिए, queen h4 के लिए यहां पे, कुछ conditions में, अगर आप knight remove करते हो, तो knight g5 एक threat आ सकता है, जिसमें x7 को problems रहेंगे, तो bishop c6 के लिए यहां पे, और directly अभी जो threat था, वो rook into d5, queen into d5 और knight g5 आ रहे है, जिसमें x7 के threats है, और कुछ clear का doops को उनको देखना पड़ेगा कि queen d1 को एक resource ना हो, इसलिए आप वोई threat king h2, rook into d5, queen into d5, knight g5 और उसमें double threat रहेंगा, bishop into d5 मर रहे है, और h7 पे mate हो रहे है, so half chances थे उदर, तो black ने bishop c6 खेल दिया है, queen h6 खेला है, queen h6 को mainly idea ही हो सकती है, h4, h5 आप खेल सक जिसमें आप उदर और ज्यादा pressure बना सकते हो, यह एक बहुत अच्छा actually counter होता है, बहुत बार कि आप h4, h5 push करते जाओ, अगर आप कोई clear cut, आपके पस कोई plan नहीं है, तो अब इस से भी pressure बना सकते हो, rook a e8 खेला है, black नहीं, rook d6, अभी आप दिख सकते हो, वो जो e5 pawn है, उसमें कितने अच्छे squares बना दिये हैं, और एक इसाब से देखा जाए तो black बहुत साधा cramp लग रहा है, दोनों साइट में, queen side और king side में, so after rook d6, bishop into f3 मार दिया उन्होंने, bishop into f3 definitely, इसको आप नहीं मार सकते हो, f3 supported है, queen a6 खेला, और queen a6 को आप दिख सकते हो, फिलाल a2 पे alpha 0 ने बहुत ही powerful plan यहां से continue किया, और यहां पर h4 खेला, जैसे h4 खेला, यहां पर आप देख सकते हो, कि h5 के बाद fg आप नहीं मार सकते हो, थोड़े problem हो सकते हैं, और आप hg मारते हो, तो rook into d7 followed by rook g6, और f into g मारते हो, तो queen h7 mate हो जाएंगा, क्योंकि d7 का protection, तो यह एक chance है, white के पास यहां पर, जहां पर, black ने एक्चुली queen h7 के लाइदर, queen into a to b, a option हो सकता था, लेकिन queen a5 का जो threat है, वो e1 पर check देके, आप e5 मार सकते हो, तो rook d1 के ला, white नहीं इदर, e4, और black कोशिश कर रहा है कि मैं कैसे तो queen set counter create कर हूँ यहां पर, rook d5 के ला, वापस यहां possible, c3 के लाएं यहां पर, black ने, क्योंकि आप अगर इन 3 versus 2 को, 2 versus 1 कर दो, यहां 1 versus 0 कर दो, तो आप उस pawn के through, at least, कुछ counter create कर सकते हो, ताकि white का थोड़ा ध्यान, इदर भी shift ओ, तो b cut c3 मा रहा है, यहां पर, queen cut c3 and then h5, white अपने plan के लिए, अगर हम बात करें, तो बहुत सही तरीके से जा रहे है, क्योंकि जैसी h5 आ रहे है, तो आप h5 लोपन करने के लिए भी जा रहे हो, और rook into d7 के बाद a7 भी मर रहा है, और जो मैंने threat बोला था, कि indirectly h7 पे target बन सकता है, उसका हो भी एक possibility है, rook e7 के लिए यहां पर, यहां पर आकर, आप देख सकते हो, कि ऐसे ज b1 लेके bishop b3 लाना है, ताकि आपको इस diagonal पर problem से रहे, और king उदर involved, तो यह बहुत यह अच्छा maneuvering लगा था मुझे गेम में, जो कि आप बोल सकते हैं कि, बहुत मुश्किल होता है, गेम में ऐसा human player के लिए डूढ़ना, तो bishop queen e1 के लाए हापे, bishop to b3, bishop rook d8, rook d8 को यहां पर rook f3 खेला, white ने, और definitely plan यह हो सकता है कि, rook d7 को आप target करो, और कुछ conditions में, जब आप rook, फिलाल क्योंकि फिलाल कोई threat नहीं था है, यहां पर, और hg को आप hg के बाद rook into g6 नहीं मार सकते हो, क्योंकि 7th rank जो है, वो rook भी control कर रहा है, तो rook f3 खेला, यहां पर queen e4 है, ब्लैक ने, queen to d2, queen d2 को queen g4 के लाए यहां पर, और bishop d1 वापस है, क्योंकि अभी अगर queen into h5 मार होंगे, तो definitely rook into f7 एक threat हो सकता है, so queen e4 के लाए यहां पर वापस, और यहां पर आकर h6 के लिए, अब देख सकते हो कि long term पे हमेशा बैक रेंग के प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, और वो जो threat था, जी कड़ h5 या queen कड़ h5 को वो भी finish हो गया यहां पर, और dark squares को control करना बहुत मुश्किल होगा अभी, देखा जाए तो black के लिए, नाइट सीजिफिन के लाएं यहां पर, नाइट सीफिन रूप पर आटक है, रूप डी सिक्स खेला, नाइट इसिक्स वापस के लाँ, देखा जाए तो black जो है वो बहुत बार कोशिच कर रहे है कि अगर रेपिटेशन भी हो जाता है, जैसे कि आपर रूप डी 5 नाइट स कुछ पुराने जो software से उन पर खेलोंगे, तो आपको दिखेंगा कि वो बहुत जल्दी draw के लिए agree हो जाते हैं, लेकिन जो नए जो latest जो engines आएं, वो बहुत जादा advanced हैं और उनको पता होता है कि कैसे उस में से और chances create करके continue कर सकते हैं, तो यहां पर white ने बहुत अच्छा जिसके करन x6 और d6 square में मिले हो थे, वो pawn देके इतना risk लेके खिलना कि अभार भी सकते हो बाद में इस game में, यह बहुत अच्छा decision था actually देखा जादो game का, एक बहुत important moment था, और यहां पर queen into e5 के बाद rook d5 खेला white ने, और जैसे alpha 0 ने यहां पर rook d5 खेला, आप देख सकते ह हो कि 2 pawn down है white यहां पर, लेकिन pressure maintain कर रहा है, और यहां पर आकर game का पहला serious mistake किया था, stockfish ने, और queen h8 खेला, queen h8 से आप देख सकते हो, कि इस position में, जो placement है queen का, वो definitely बहुत जादा अच्छा नहीं लग रहा है, फिलाल, लेकिन यहां पर एक अच्छा मुदा, black के लिए, कि instead of queen net 8, queen c7 खेले, और उसमें आप rook fd3 आ सकते हो, जो कि आप बोल सकते हो, कि white is slightly better, लेकिन definitely winning नहीं होना चाहिए, तो clear card winning नहीं होना चाहिए, मुझे लगता है, तो यहां पर आकर, जैसे ही उन्होंने queen net 8 खेला, queen b4 खेला, e7 पर threat है, knight c5, और यहां पर आकर अब देख सकते हो कि knight c5 के अलावा भी उनके पास option थे, जैसे कि rook e8 वापस ले लेते, जिसमें definitely वो भी एक continuation हो सकता था, पर knight c5 के बाद मैं आपको recommend करूँगा कि आप यहां पर रुक के थोड़ा सा evaluate करो, और पोशिश करो कि क्या हो रहा है game में, यह आप देखें, because अगर आप बात करेंगे पोशिशनल चेस की, tactically हमको सबको पता है कि computer जो है वो बहुत ज़दा strong होते हैं, even आप बोलो कि उनका level जो है, वो world champion से भी बहुत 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 अच्छा रहता है, tactical अगर हम बात करें तो, क्योंकि उनका जो perfection है, tactics में उतना perfection human player के लिए हमेशा maintain करना is not easy, I will say, तो मुश् human player में एक अलग part होता है, और positional chess की बात अगर हम बात करें, तो computer इतना जल्दी match नहीं कर पाएंगा, लेकिन जो game में, इस game में जो movie थी, मुझे लगता है पिछले 4-5 साल में जो बहुत ज़दा अच्छे games होए होंगे, definitely यह top 2 में होगा, top 3 में definitely होगा, और बहुत सरी अच c5 मार दिया, और इस एक exchange sacrifice से, अगर आप देखे तो b cut c5 और queen h4 के बाद अभी दोनों rooks पे threat है, और अगर आप यहाँ पे rook d e8 किलते हो, जो की game में होगा था, तो rook f6 किल दिया, और यही इस पूरे sacrifice का exchange sacrifice का main point था, क्यूंकि फिलाल queen कहीं भी बू नहीं हो सकता है, और जो h4, h5, h6 आके block कर दिया, वो back rank तो create करी रहा था, और अभी आप देख सकते हो, कि wild joy वो extend down है, और दो pawn down है, और वो actually stock fish के साथ के खेल रहा है, जो की world का, बलफा 0 और लिला चेस 0 के पहले, जो सबसे strongest engine था, उस टैप पे, जब भी हम बात करते हैं, तो definitely वो top 2 में होना च scale रहा है, मतलब इतना असान नहीं था, यह गिम को अपने control में रखना, लेकिन after rook f6, यहाँ पे rook f8 खेला, black ने, queen f4, और queen f4 के बद आप देख सकते हो, एकिसाब से black जो है, वो paralyzed हो गया, king side में, और उसके बहुत सारे pieces, सभी pieces यहाँ पे stuck हो गया, और queen chet कहीं मूह नहीं हो इतको अगर अटाओंगे, तो f7 मरता है, तो एक साब से एक slow death के जैसे चल रहा है भी है, a5 गेला black ने, क्योंकि और कोई moves नहीं आपके बास, और यह bishop एक्चुली दोनों pawns को control भी कर रहा है, यह भी एक अच्छी बातती है, otherwise, अगर c6 d5 आ जाता तो शायद थोड़ाँ सा इंप्रू कर सकते हैं पोजिशन में, लेकिन अल्रेड़ी c5 आया हुए तो वो possibility भी नहीं, g4 खिला है हो पर, sorry, तो यहां पर g4, g5 का एक simple idea है, वो d5 खिला, bishop का d5 और after rook d7, यहां पर bishop c4 खिला, आप देख सकते हैं, इधर मेरे सब से rook d4 भी नहीं हा रहा है, क्योंकि उसम bishop into f7, rook f7, queen p8 check, rook f8, queen into f8 mate हो रहा है, तो वो भी possible नहीं है, और उस condition में, actually rook d4 को rook f7 के बाद rook g7 भी mate हो रहा है, so बहुत कुछ threats से तो rook d4 नहीं हा सकता है, definitely यहां पर, a4 खिला black ने, ज्यादा moves बच्चे नहीं, g5 खिला, और अभी आप देख सकते हो कि एक अक्केला rook, देखा जाए तो इस queen को पुरा ब्लॉक करके बटा है, और दोनों pawns बहुत ह ज्यादा अच्छे लग रहा है, so इस condition में queen का value मुझे नहीं लग था कि 9 points बहुत दूर की बात है, बहुत कम उसकी value हो सकती है, तो according to the position, वो position जो pieces की value है वो flexy रहती है बहुत बार, so यहां पर a3 के ला black ने, queen f3, rook c7, queen cut a3, जितना हो सकता है material gain कर रहा है, क्योंकि अभी black जो है वो कहीं improve करना बहुत मुश्किल हो रहा है, black king side में, queen cut a6 मार दिया, finally, क्योंकि अब उन्हें सोचा कि यह position में और ज्यादा weight नहीं कर सकता हूँ, अगर मुझे तो लगता है कि यह दोनो points sacrifice देने के पहले भी वो दे सकते थे, क्योंकि उस, लेकिन, लेकिन, जब तक queen f 3 पे था तब नहीं मार सकते थे, क्योंकि queen simply g से होना रहा है, तो जी cut a6 मारा यहां पर, rook fc8, queen d3, rook fc8, queen d6, rook fc8, और यहां पर आकर white ने a4 खेला, sorry, a4 खेला, और a4 के बाद, मुझे नहीं लगता कि यहां पर कोई किसी प्रकर का कोई fortress बन सकता है, अगर a4 नहीं होती त तो फिर भी थोड़ा चांस था बड़ इस पॉन को simply improve करके promotion के लिए जा सकते हैं, और यह देखा जाए तो completely winning position है, जिसको कि hold करना बहुत मुझेगा, तो stockfish ने यहां पर आपकर resign कर दिया, और हम देखेंगे कि और और अच्छी games कौन से हो हुए in last kuch years में, और कोशिश करें कि जितना हो सके है, हम उन पे discuss करें, अगर आपको भी लगता है कि कोई game बहुत अच्छा हुआ है, मैंने कुछ games already upload किये थे, जो कि बहुत अच्छा हुआ था, last week मैंने एक game upload किया था, Vitaly Burnett's की का, अब भी देख सकते हैं, बहुत ही brilliant तरीके से उनने attack किया था, हम और अच्छे games देखेंगे, कि top 10 जो games वेते हैं, उनमें कैसे players ने अलग-अलग तरीके से chess खेला था, तो कोशिश करते हैं कि अच्छा chess हो, मिलते हैं बहुत जल्दी, bye, thank you.